Good morning guys, good morning from Anantnag. और ये है रहील भाई का घर और इस व्लॉग की स्टार्टिंग हम कर रहे हैं रहील भाई के घर से। आज है हमारा दूसरा दिन कश्मीर के अंदर और हम जा रहे हैं पहलगाम। और भाई ये देखो, ये देखो बच्चा पार्टी देख रहे हो।
गाड़ी बचाओ।
जरूर कैसा लग रहा है तेरे को आके यहाँ पर?
मस्त।
बढ़िया लग रहा है तुझे भी? अच्छा। और ये ये सेब के पेड़ कैसे लग रहे हैं?
मस्त।
अच्छे लगे?
हाँ।
और रहील भाई का घर कैसा लगा?
मस्त।
और ये भाई आप देख सकते हो चारों तरफ एप्पल गार्डन है, मतलब सेबों के पेड़ हैं चारों तरफ। ये ग्रीन एप्पल आ रहे हैं, अभी थोड़े टाइम बाद ये रेड हो जाएंगे। रात को भी मैंने आपको दिखाया था ये, बट रात बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया था, इस वजह से मैं दिखा नहीं पाया था। और ये हमारी बच्चा पार्टी और वो हमारी फैमिली पार्टी <laughs> सब कुछ घूमते हुए एप्पल के गार्डन में। जूबी तू कहाँ घूम रहा है यार,
रहील भाई के घर।
बता तो दे सब्सक्राइबर को अपने का।
हेलो गाइस, आज देखिए मेरे पास के बड़ा वाला कैमरा बना तो रहा है।
<laughs> और इस कैमरे से क्या करेगा?
फोटो खींचूंगा वहाँ की।
और ये हमारी धर्मपत्नी और ये हमारी भाभी जान <laughs> उधर हमारा राजा भाई और रहील भाई।
सोफिया की भी वीडियो बनानी है।
फुल धूप निकली हुई है और भाई चारों तरफ एप्पल के गार्डन। और यहाँ से निकलने की तैयारी है हमारी पहलगाम की। मेरा तो कोई बाबू ही नहीं है। कौन ये? अरे वाह, आलू की खेती हो रही है।
ये आलू, ये राजमा, ये मक्की।
ये राजमा है, ये आलू है, ये मक्की और ये एप्पल है ना।
मुझे राजमा करने दो।
हाँ,
निकल चुके हैं पहलगाम के लिए और अपनी गाड़ी रेडी है भाई। यहाँ से लगेगा पहलगाम का हमें लगभग एक घंटे के आसपास। इधर रहील भाई अपनी बाइक में पेट्रोल डलवा रहे थे। ये रही रहील भाई की Pulsar two hundred N S और ये हमारे भाई की ड्यूक टू फिफ्टी। अब यहाँ से निकलते हैं पहलगाम के लिए। गाड़ी भी देखो कितनी गंदी हो गई भाई, लेकिन कोई नहीं, पहलगाम में जाके नदी के किनारे लगा के इसको धो देंगे। यह है अनंतनाग मेन मार्केट का लाल चौक। और भाई यहाँ पर हम रुके हैं बच्चों का सामान लेने के लिए। इनके लिए जैकेट वगैरह लेनी थी क्योंकि भाई दिल्ली से सामान नहीं मिल पा रहा था, जैकेट वगैरह नहीं मिल पा रही थी दिल्ली से। वहाँ पर गर्मी का मौसम चल रहा है, आपको पता ही है। खाने पीने का सामान भी लेना था, कुकिंग वगैरह करनी है ना हमने वहाँ जाके, तो यहाँ से सारे मसाले वगैरह लेंगे, राइस वगैरह दाल वगैरह लेके अपना यहाँ से अपन निकलेंगे पहलगाम के लिए। तो थोड़ा सा यहाँ रुके हैं आधे पौना घंटा शॉपिंग करने के लिए। और वो मैंने देख ली है तरबूज, मेरे को दिखाई दे गए भाई कश्मीर के तरबूज बहुत मतलब बहुत ही बढ़िया होते हैं खाने में। और पहले तरबूज पे लेंगे, उसके बाद बाकी का सामान ले लेंगे। अरे वाह, ये तो डायलॉग बन गया। अरे वाह वाह, ये भाई कश्मीर का तरबूज एकदम रेड कलर का।
कश्मीर का नहीं, बाहर से आता है,
अच्छा बाहर से आता है, कहाँ से आता है?
पंजाब वगैरह से।
लेकिन तरबूज बढ़िया यार, जो भी है, मज़ा आया खाने में। तो भाई ये दुकान देख रहे हो, सारा सामान यहाँ से ले लिया हमने। चावल, तेल, डिटर्जेंट, साबुन, कोल्ड ड्रिंक, अंडे, बटर और गैस सिलेंडर हमने वहाँ से भरवा लिया उस भाई से जहाँ कैफ लिखा हुआ है। और रहील भाई अभी लेने गए हैं चिकन, यहाँ से दो ढाई किलो चिकन लेते हैं। और सामने से हमने लिए हैं हरी मिर्च और टमाटर, आलू, ये सारी मतलब सब्जी वगैरह लिए। सारा सामान हमने पैक कर लिया गाड़ी के अंदर और अभी हम निकल रहे हैं पहलगाम के लिए। क्या रहील भाई बता दो तो क्या क्या ले लिया?
क्या? अरे बहुत कुछ ले लिया है। कम से कम अगर कहीं ट्रिप पे चलते हैं ना बाइक पे तो इतना सामान होना चाहिए, खाने का टेंशन नहीं, कुछ भी नहीं।
<laughs> इतना। अरे चटाई रह गई, चटाई रह गई, चटाई मैट,
कौन सी? अरे मैट की जरूरत है नहीं, वहाँ पे घास है।
घास में बैठ जाएंगे।
हाँ आराम से उसका फील लो ना, उसका फील लो घास का।
चलो कोई दिक्कत नहीं, वो तो वहाँ पर भी मिल जाएगी है ना। हाँ चलो ठीक है भाई, आगे निकलते हैं यहाँ से।
चटाई तो घर में भी मिल जाती है।
तो ये हमारा फेवरेट रास्ता है पहलगाम जाने का, और भाई ये रास्ता मुझे बहुत खूबसूरत लगता है। वो अपने रहील भाई आगे ड्यूक पे, और सामने देखो भाई कितने प्यारे हट बने हुए हैं। और रिवर देखो, इस रिवर का नाम है लिटर रिवर। सामने पाइन के पेड़ आने शुरू हो गए हैं। सामने का नज़ारा देखो भाई और मौसम देखो सामने का। फाइनली पहुंच गए भाई पहलगाम। और ये देख सकते हो आप सामने toll plaza, welcome to Pahalgam. यहाँ लगेगा हमारा टोल और हवा आ गई है ठंडी ठंडी, फील हो गया कि भाई पहलगाम के अंदर एंट्री मार गए हम लोग। तो भाई हमने छीन ली है यहाँ से रेल भाई से उनकी बाइक, और हम चलाएंगे यहाँ से पहलगाम तक बाइक, या थोड़ी बहुत चला लेंगे और रील्स बनाएंगे, रील्स। और मेरे पीछे का नज़ारा देखो भाई, पता नहीं मेरी आवाज़ आ रही होगी नहीं आ रही होगी, वैसे तो मैं चीख चीख के बोल रहा हूँ। पीछे का नज़ारा देखो भाई, गजब। विदाउट हेलमेट ट्रैवलिंग करते हुए पहलगाम की वादियों में फुल मजे लेते हुए जिंदगी के। हाँ भाई राजा, कैसा फील हो रहा है तेरे को?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है। पहाड़ों पर बाइक चलाने मजा ही अलग है।
<laughs> फुल मजा आ गया, बारिश का मौसम बाहर, सामने बारिश का मौसम देख सकते हो गाइस सामने।
अरे बहुत मजा आ गया भाई।
मुझे पता है हवा की आवाज़ आ रही होगी बहुत तेज, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज कर लेना।
ये पड़ा है पहलगाम का पहला स्पॉट। और भाई सामने देखो छोटे छोटे झरने, उधर से वहाँ पानी कितनी तेज आ रहा है। और वहाँ से देखो ऊपर की साइड से, पता नहीं आप कैमरे में दिखाई दे रहा होगा नहीं दिखाई दे रहा होगा। और ये देखो भाई रिवर, लिडर रिवर के नज़ारे, क्या मौसम हो रहा भाई साहब, मज़ा ही आ गया। कभी धूप आ जाती है, कभी छाँव हो जाती है, कभी बरसात जैसा मौसम हो जाता है। ये देखो सामने ऊपर देखो कितना प्यारा मौसम हो रहा है भाई, गजब ही हो रहा है। यह है लेवेंडर पार्क के सामने का सीन। और भाई ये निकल गए हम आरू वैली के लिए। सामने लिडर रिवर है और सामने का नज़ारा देखो भाई, गजब का नज़ारा। हल्की हल्की डिजलिंग हो रही है बाहर। हम जा रहे थे आरू वैली और भाई बीच में आ गई मूसलाधार बारिश। राहिल भाई ने बोला कि शानू भाई थोड़ा सा रुक जाओ यहाँ पर, और वो सामने टेंट है राहिल भाई के दोस्त का, तो अपन यहाँ रुक गए भाई थोड़ा सा मजा लेने के लिए, क्योंकि हमें थोड़ा सा ना पहलगाम भी घूमना था और हमारे पास टाइम भी था काफ़ी, तीन साढ़े तीन बजे के आसपास का टाइम हो रहा है। तो हमने सोचा यार थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर लें यहाँ पर। ओए होए सामने का नज़ारा क्या गजब भाई, होटल देख रहे हो सामने कितना अच्छा लग रहा है यार। तो भाई ये आ गए अपन इस होटल के करीब। अच्छा और भी होटल है यार यहाँ पर, तो इधर लोगों ने कैंप लगा रखे हैं अपने अपने, मतलब कैंपिंग कर रहे हैं। रिवर साइड एक तरीके से आप बोल सकते हो उसको। और भाई ये देखो सामने का नज़ारा एक नंबर है। देखो उस बच्चों को ना दीन दुनिया से कोई मतलब नहीं है, उसने लकड़ियाँ इकट्ठी की हैं बॉन फायर करने के लिए। और ये कैंपिंग कर रहे हैं यहाँ पर, छोटा सा कैंप लगा रखा है इन्होंने, डांस भी कर रहे हैं। जुबी ये क्या करा तूने?
कैंप फायर बनाया है मैंने।
कैंप फायर बनाया तूने?
हाँ।
तो तू कैंप फायर करेगा?
हाँ।
अरे वाह, बारिश तो बहुत तेज आ रही है यार, ठंड लग रही है यार जुबी मुझे तो। हाँ अंदर अंदर क्या है तेरा, दिखा दो सही यार।
हाँ चलो अंदर भागो। देखो
अरे वाह ये तो कैंप है रे। जुबी सब्सक्राइब करने के लिए तो बोल दे यार।
सब्सक्राइब करो और चैनल को रसमलाई दो।
<laughs> ये टार्जन आए पत्थर से आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं, आग नहीं जल रही।
चिंगारी तो निकाल ले।
इधर बच्चों को दूध पिलाया जा रहा है। <laughs> ये भाई कुछ करके मानेगा बच्चा, ये ये देख रहे हो। <laughs> लो इनसे कुछ नहीं होने वाला, फेंक दिया।
इससे कुछ नहीं होने वाला।
इसको चाहिए लकड़ी, लकड़ी। हाँ जी क्या हाल चाल, सत श्री अकाल। <laughs> हाँ भाई क्या हाल है, ठीक है सब कुछ। तो भाई ये चल रहे हैं हम आरू वैली की चढ़ाई के लिए और वहाँ से उतर गए हम। रोड काफ़ी रिस्की है यार, मतलब ये है कि बरसात हो रही है ऊपर से और ज़्यादा रिस्क हो रहा है यहाँ पर। पेड़ वेड़ भी गिरे पड़े हैं और भाई ये लैंडस्लाइड हुई है ताज़ी ताज़ी, ये पत्थर गिर जाते हैं, बारिश पड़ती है ना ये पत्थर नीचे आ जाते हैं यार। रहील भाई यार भीगते हुए आ रहा है यार भाई, उनसे मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है यार। सुबह यहाँ बारिश शुरू हो गई थी और हम यहाँ रुक गए भाई, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी। और सामने का व्यूज़ देखो यार कितने प्यारे आ रहे हैं भाई, वो सामने धूप है, इधर बादल है, यहाँ बारिश है, नीचे लीडर रिवर है, और भाई ये फिशिंग पॉइंट है आरू वैली से पहले जो पड़ता है। और ये भाई को देख रहे हो स्वाट प्लेन खड़ी है, ये भाई है महाराष्ट्र से बाइक पे सोलो। हाँ जी, कैसा लग रहा है अब आपको?
अरे बढ़िया, मुझे तो वैसे भी अच्छा लग रहा है, आप बताओ।
मौसम सही हो गया ना? हाँ जी, तुम्हें कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया, एक नंबर मौसम हो गया, सुकून मिल गया।
एक नंबर मौसम हो गया, गर्मी से बच गए तुम। <laughs> चलो इधर का नज़ारा दिखा देते हैं। तो भाई ये कुछ ऐसा नज़ारा है यहाँ का, फुल बारिश ही बारिश। कैमरे में उतना मतलब क्लियर नहीं आ रहा भाई, क्योंकि मौसम थोड़ा सा फॉगी हो रहा है ना। ये वाला होटल लेने की कोशिश कर रहे थे हम लोग, लेकिन यहाँ कोई है ही नहीं। अभी वो बंदा नीचे है, वो कह रहा है अभी आता हूँ यहाँ पर, फिर करते हैं बात। और भाई इस होटल के साइड का व्यू देख लो आप कैसा है। बाकी होटल मिल जाएगा तो यहीं स्टे कर लेंगे दो तीन दिन, उसके बाद अपन आगे निकलेंगे। लोकेशन अच्छी है लेकिन, और गाड़ी अपने को पार्क करनी पड़ेगी रोड पे। यहाँ से जंगल की साइड से रास्ता है, अपन यहीं से निकल गए हैं। बीच में रिवर पड़ी है, उसको क्रॉस किया हमने। पुल बहुत हिल रहा था, एडवेंचर था पूरा पूरा। तो भाई मैं बता दूं, वो होटल तो हम जो उधर देख रहे थे रिवर साइड मिला नहीं, लेकिन भाई एक उससे दस गुना ज़्यादा बढ़िया होटल मिल गया हमें। इस होटल का नाम है भाई बीच रिजॉर्ट। भाई हाईली रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। तुम लोकेशन देखोगे ना भाई सब दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा। मैं तुम्हें लोकेशन दिखाता हूँ। देखो साइड में और भी बहुत सारे होटल हैं यहाँ पर, और यहाँ आप देख सकते हो ये बिल्कुल रिवर साइड है। और लोकेशन देखो भाई, अगर दिल खुश ना हो जाए ना तो बोलना कि शानू भाई <laughs> ये देखो भाई <laughs> ये लोकेशन देखो, सामने पूरी रिवर है दूर दूर तक। वो लोग कैंपिंग भी कर रहे हैं वहाँ पर, इधर बच्चे खेल रहे हैं, इधर से छोटा सा इन्होंने वो बना रखा है, तिकोना पार्क बोल सकते हो बॉन फायर के लिए। और भाई ये सामने देखो लिडर रिवर ऊपर से आ रही है। और हमारा जो रूम है ना देखो वो खड़ी सोफिया सामने, और ये हमारा होटल है। होटल देखने में बाहर से ज़्यादा खूबसूरत नहीं है, लेकिन भाई जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है होटल के सामने का व्यू। रूम बढ़िया है, ठीक है देखने में, मतलब कि हाइजीनिक है, बट यार सामने की जो लोकेशन है ना वो देख के ही भाई दिल खुश हो गया मेरा तो। इसलिए जब फर्स्ट व्यू देखा ना मैंने इस होटल का, तो मैंने कहा भाई यही होटल लेना है अब तो बस। और सामने देखो पहलगाम के पहाड़, मज़ा ही आ गया गाइस। अब यहाँ करेंगे अपन कुकिंग बढ़िया से, यहाँ बनाएंगे चिकन विकन। हाँ एक चीज़ और बता दूँ, गाड़ी पार्क करने के लिए भी भाई बहुत बढ़िया जगह मिल गई अपने को। यहाँ पर देख रहे हो आप, ये गाड़ी पार्क करने के लिए सेपरेट जगह मिल गई, बाहर गाड़ी खड़ी नहीं होगी। और एक चीज़ और, आ, होटल का जो रूम है वो ग्राउंड फ्लोर पे ही अपने को मिल गया, सबसे बढ़िया काम हो गया ये। अब निकालते हैं अपनी गाड़ी में से सारा सामान। देखो गाड़ी की हालत कैसी होगी, बच्चों ने वॉमिट कर करके ये सारा टन टंडीरा लेके चले थे अपन <laughs> बर्तन भांडे तकिए वकिए <laughs> डिटर्जेंट वगैरह भाई सब कुछ लेके चला तुम्हारा भाई। और वहाँ से निकालते हैं खाने पीने का सामान, चिकन विकन लेते हैं, सबसे पहले वो बनाते हैं ताकि ख़राब ना हो। तो भाई होटल लेने के बाद सबसे पहला काम है खाना बनाना, और खाना बनाने का काम राहिल भाई ने प्रोसेस शुरू कर दिया खाना बनाने का। और भाई आप देख सकते हो चिकन को पहले हल्दी के अंदर उबाला जा रहा है ताकि इसकी स्मेल खत्म हो जाए। और भाई यहाँ देख सकते हो बहुत सारे मसाले हैं, हल्दी, मिर्ची, धनिया, लहसुन, और ये है भाई मैगी का फैमिली पैक। उसके बाद भाई राइस लिए थे हमने, चावल वगैरह लिए थे, और सरसों का तेल यही बनाते हैं और खाते हैं भाई, मज़े लेते हैं ज़िंदगी के मज़े लीडर रिवर के साथ। हाँ सारा डाल दे, हाँ हाँ डाल दे, हरी मिर्ची डाल इसके अंदर।
थोड़ी सी मिर्ची ऐसी काट के डाल दो उसमें, है ना।
सामने का नज़ारा एक नंबर है। और भाई वो जो है सामने ये ये है पहलगाम गोल्फ कोर्स वाली रोड, और सामने गोल्फ कोर्स का गेट दिखाई दे रहा है मुझे वो रहा, और वो देखो उधर betaab valley के पहाड़। तो भाई मैगी तैयार हो गई है यहाँ पर अपनी गर्मा गर्म, और बहुत सारी मैगी है, पता लगा इसी खा के पेट भर गया।
देख लो कितनी सारी है, खाएंगे हम। हाँ।
वो सामने अंकल जी को देखो गर्म कपड़े बेच रहे हैं और पटाने में लगे हुए कस्टमर को, किसी तरह कस्टमर पट जाए, तीन सौ का माल पाँच सौ में बेच के चला जाऊँ।
क्या भाई साहब बोल रहे हैं छह सौ के एक है।
<laughs> कस्ट
मैंने कहा भाई पूरा फैरन छह सौ में आता है।
अब <laughs> मैं बता तो रहा हूँ पटाने में लगे हुए।
तो बोल दिया अरे भाई आप चुप कर लो। मैंने कहा ये मेरे साथ ही है।
हाँ <laughs> ये ये पटाने में लगे हुए देखो सामने उसको सोफिया को।
तो बोला अच्छा।
क्या कहते हो, पाँच सौ का माल हज़ार में खरीदोगे? <laughs> हाँ।
राहिल भाई अभी।
और अपना भाई चिकन का प्रोसेस हो गया हाफ, मतलब फिफ्टी परसेंट कंप्लीट हो गया। इधर तेल गर्म हो रहा है और उसके बाद भाई प्याज भूनेंगे, चिकन तलेंगे, उसके बाद चावल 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 दाल चावल। राहिल भाई लगे पड़े हैं अभी बहुत शिद्दत के साथ खाना बनाने में। और भाई टाइम हो गया है रात के आठ, है ना, आठ बज रहे हैं और यहाँ पर भी दिन निकल रहा है देखो, पूरा पूरा दिन है भाई। और खाना खा और खाना खाने का टाइम होने वाला है, भूख लग रही है बहुत तेज। राहिल भाई बनाएंगे तो हमें खाने को मिलेगा।
गुड मॉर्निंग गाइस, सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं और सामने का नज़ारा देखो यार, क्या मस्त लग रहा है। वाटर पूरा सफ़ेद हो चुका ग्रीन कलर से, एक नंबर नज़ारा लग रहा है यार।
Good morning guys, good morning once again. और अभी टाइम हुआ है सुबह के साढ़े सात और ये देखो सूरज देवता कहाँ पर है, बिल्कुल पहाड़ के पीछे। और हम जा रहे हैं मार्केट में टहली मारने के लिए। इस वीडियो को एंड नहीं किया था, इस वीडियो को एंड करने का टाइम भी आ गया है, क्योंकि कल रात को ना ये वीडियो एंड करनी भूल गया था मैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, ना पसंद आए तो डिसलाइक कर देना, बट चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुदा हाफिज़।